हेलो बच्चों, हेलो ऑल ऑफ यू, कैसे आप सब? आई होप सब बहुत अच्छे हैं, बढ़िया है। तो आज देखिए, आज हमारा डे टू है number system का। क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि आज हमारा जो क्लास नाइन का number system, मैंने बोला क्या कि यार डे टू है, डे वन हमने कर लिया है। डे वन मतलब क्या कि फर्स्ट क्लास, डे टू मतलब क्या कि सेकंड क्लास। तो अगर मैं बात करूँ कि हमने फर्स्ट क्लास में क्या क्या देखा था, तो हमने कुछ बेसिक समझा था, मैंने एक नंबर लाइन ड्रॉ किया था जिसमें मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि किसे हम नेचुरल नंबर बोलते हैं, होल नंबर किसे बोलते हैं, हाँ, इंटीजर्स के बारे में समझा था, और हमने थोड़ा सा rational number को भी समझा था, ठीक है। तो अच्छा, और इस आ, आगे बढ़ने से पहले एक दो बात मैं बता दूं आपको कि जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, हम जो सिलेबस है, ये जो हमारा एन सी ई आर टी बुक है क्लास नाइन का आपका, तो एन सी ई आर टी के बेसिस पे ही हमें अपने सिलेबस को लेके चलना है। बट हम क्वेश्चंस, जो हमारी कोशिश होगी कि सारे कंसेप्ट, सारे क्वेश्चंस को हम एन सी ई आर टी का तो करेंगे, एक्सरसाइज का और एग्जाम्पल का। प्लस मेरी कोशिश पूरी ये होगी कि आपके जितने भी क्वेश्चंस हो, चाहे वो आर एस से हो, चाहे वो N C E R T example से हो, चाहे वो आर डी से हो, आप कितने भी क्वेश्चंस लाओ, आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ कि सर ये भी ये सभी क्वेश्चंस है जो आप डिस्कस कर दीजिए, तो वो, वो मैं तो करूँगा ही करूँगा। प्लस मेरी पर्सनल कोशिश ये रहेगी कि एन सी ई आर टी का कंसेप्ट लेते हुए, है ना, हर एक क्वेश्चंस को करें एन सी ई आर टी से पहले। उसके बाद मैं क्वेश्चंस आपके लिए ये कंटेंट यहाँ पे दूंगा ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि बच्चे एन सी ई आर टी को तो समझेंगे ही, हम बच्चे इस चीज़ को भी समझें कि अदर क्वेश्चंस जो होते हैं, डिफ़िकल्टी लेवल कितना भी हाई, उसको हम कितने अच्छे तरीके से यहाँ पे समझ पाएँ। तो अगेन जो मैंने डे वन में बताया था कि जो सिंसियर लर्नर हैं, जो सिंसियर बच्चे हैं, जो सिंसियरली मैथ सीखना चाहते हैं, वही बच्चे और उनके लिए ही स्पेशली ये प्लेटफॉर्म है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी जो मैंने आपको बता दिया। maths बड़ा ही प्यारा सब्जेक्ट है, तो इसको हम अगर उस ढंग से पढ़ें तो आपको आ, किसी भी क्लासेस में, जो ऑनलाइन क्लासेस आप यहाँ भी प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं इस ऑनलाइन यूट्यूब पे, आपको कोई इंटरटेनमेंट की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये खुद एक बहुत बड़ा एक फन एक्सपीरियंस होता है maths को सीखना, है ना। तो मेरा तो यही मानना है maths को लेके। तो आइए स्टार्ट करते हैं, अभी आगे बढ़ते हैं। तो पेन पेपर अपना तैयार रखें, हर एक बात को नोट डाउन जरूर करेंगे। तो मैंने क्या बोला कि हमने नेचुरल नंबर को, होल नंबर को, इंटीजर्स को और rational number को थोड़ा समझा था। तो अभी मैं बात को लेके इस तरह से चलता हूँ कि मैंने बोला number system के अंदर, मैंने बोला किसको बोलते हैं real number, तो मैं बोलता हूँ real number छोड़ दो, मैं बोलता हूँ क्या कि real number के अंदर हम क्लासिफिकेशन करें नंबर्स का तो कुछ इस तरीके से किया जा सकता है। किस तरीके से किया जा सकता है कि मैंने बोला, एक मैंने बोल दिया क्या कि एक तो होता है हमारा rational number, है ना, और दूसरा मैंने क्या बोल दिया, irrational number. ठीक है, हमने rational number को समझा था, तो अगर मैं रिकॉल करूँ इस चीज़ को तो मैंने ये बताया था आपको कि rational number की जब हम बात करते हैं तो मैंने बोला any number that can be expressed in the form of p by q, जहाँ पर q must not be equals to zero, और ये जो p and q है, क्या है, p and q है, वो क्या होने चाहिए, इंटीजर्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए, इंटीजर्स होने चाहिए। ठीक है, तो हर वो नंबर जो इस फॉर्म में एक्सप्रेस हो सकता है और जहाँ पे p और q integers है और q not equals to zero है, वो हमारा क्या होगा, rational number होगा। तो मैं इन दोनों को बताने से पहले rational number को एक और तरीके से समझें और समझते हैं कि क्या इंटीजर्स को rational number बोल सकते हैं, नेचुरल नंबर को rational number बोल सकते हैं क्या, होल नंबर को बोल सकते हैं क्या। तो उससे एक बात और आप समझोगे यहाँ पे, जिसके बेसिस पे हम क्वेश्चन भी सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। तो मैंने बोला natural number like one two three four five, ये क्या हमारा नेचुरल नंबर है। अगर हम नंबर लाइन बना दें यहाँ पर, है ना, तो मैंने बोला यहाँ से जीरो स्टार्ट हुआ, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फोर, फाइव, फिर minus one, minus two, minus three, इस तरीके से। तो मैंने क्या बोला, ये सब तो नेचुरल नंबर है और जीरो को भी ले लेते हैं तो जीरो को लेने के बाद वो होल नंबर बन जाता है। तो मैंने क्या बोला, क्या नेचुरल नंबर वन को हम वन बाय वन लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं, तो ये rational number है ना। नेचुरल नंबर टू को क्या हम टू बाय वन लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं, तो यानी कि ये भी rational number है। तो मैं इस बात को बोल सकता हूँ कि हर एक नेचुरल नंबर को हम किसमें एक्सप्रेस कर सकते हैं, पी बाय क्यू के फॉर्म में। इसका मतलब ये हुआ हर एक नेचुरल नंबर, जितना भी नेचुरल नंबर हम देखेंगे, हर एक नेचुरल नंबर भी क्या है, एक rational number है। तो ये बात समझ में आ रहा है, एक स्टेटमेंट बोलो कि जितने भी नेचुरल नंबर हैं क्या वो rational number है? हाँ है। इसका मतलब ये हो गया कि जितने भी rational number आ रहे हैं, जितने भी rational number आ रहे हैं वो अपने आप में किसको ले लेता है, नेचुरल नंबर को भी इंक्लूड करता है। क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको बताया कि हम फोर को भी क्या लिख सकते हैं, फोर बाई वन, फाइव को क्या लिख सकते हैं, फाइव बाई वन। तो कहने का मतलब ये हुआ कि rational number के अंदर नेचुरल नंबर आ रहा है, है ना, ठीक बात है। फिर हमने चेक किया होल नंबर को, मैंने बोला होल नंबर क्या था भाई जी, जब नेचुरल नंबर के साथ जीरो को भी ले लेते हैं तो वो क्या बन जाता है, होल नंबर। और एक बात लिख लेना अपने पास आप कि ये तो इंटीजर्स के बेसिस पर देखें तो ये तो पॉजिटिव इंटीजर्स था और ये निगेटिव नंबर्स निगेटिव इंटीजर्स था। जीरो क्या है, सिर्फ इंटीजर है, ना तो पॉजिटिव पॉजिटिव ना तो निगेटिव, ये क्या है, सिर्फ इंटीजर है। तो मैंने क्या बोला, क्या होल नंबर्स को भी हम rational number के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। जीरो को मैंने सिखाया था डे वन में, जिसको क्लास वन का नाम भी दे सकता है कि जीरो बाई वन क्या हो सकता है, पी बाई क्यू के फॉर्म में है ये, तो ये भी क्या है, rational number भी। बाकी जितने ये नंबर है नेचुरल नंबर तो है ये, साथ में होल नंबर भी है, तो इनको भी हम, यानी कि इनको भी हम rational number के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दैट मीन्स टू से कि होल नंबर भी किसमें रिप्रेजेंट हो सकते हैं, पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट हो सकते हैं। इसका मतलब ये हो गया rational number होल नंबर को भी अपने में इंक्लूड कर रहा है, ठीक बात है। उसके बाद इंटीजर्स को देखो, तो इंटीजर्स में मैंने बोला पॉजिटिव इंटीजर्स, क्या बोला था मैंने, पॉजिटिव इंटीजर्स और निगेटिव इंटीजर्स। किसी भी निगेटिव इंटीजर्स को लाइक आपने ले लिया माइनस थ्री, तो क्या माइनस थ्री को माइनस थ्री बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। तो ये क्या हो गया, एक पी बाई क्यू के फॉर्म में, जो कि हो गया rational number. Minus two, minus two को माइनस टू बाई वन के फॉर्म में लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये भी क्या हो गया, rational number. क्यों? माइनस टू एक इंटीजर है और वन भी क्या एक इंटीजर है, जहाँ पे क्यू जो वन है वो क्यू को मा-, क्यू मान लें उसे, तो वो जीरो के इक्वल नहीं है। दैट मीन्स वो पी बाई क्यू के फॉर्म में है। देखो एक बात बताऊं, मैं हर एक चीज़ को बार बार डीप में जाने की कोशिश करूंगा, एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। क्यों? क्योंकि मेरा मानना है कि जो बच्चे अच्छ-, maths में अच्छे होते हैं, जो समझ रहे हैं चीज़ों को या बचपन में समझता है, तो उनको तो हर एक चीज़ ऊपर ऊपर भी पढ़ा दो तो समझ में आ जाता है, है ना। बट मेरा मानना है मुझे उस पर काम करना है, जो बच्चे वीक हैं, जो मैं इसको समझ नहीं पाते, तो उनको मैं लेके चल रहा हूँ सबसे ज़्यादा। मेरा फोकस उन पे है कि वो maths को सीखें। इसलिए मैं हर एक चीज़ को हो सकता है बार बार बताऊँ, रिपीट करूँ, है ना, डेप्थ में जाऊँ, तो बच्चे सोचेंगे कि सर क्यों बता रहे हैं कि बात को बार बार। तो मोटिव क्या है मेरा, जो बच्चे वीक है, जो समझ नहीं पाते हैं, मैं चाहता हूँ वो ज़्यादा से ज़्यादा सीखें, क्योंकि जो तेज़ बच्चे वो समझ रहे वो तो समझेंगे ही, है ना। तो किनको दिक्कत बस समझने में, जो बच्चे थोड़े से कमज़ोर है, तो आप भी इस चीज़ में सपोर्ट करोगे मेरा, आई होप सो, ठीक है। तो मैंने बोला कि माइनस टू बाई वन को लिख सकते, सॉरी माइनस टू को माइनस टू बाई वन के फॉर्म में लिख सकते, लिख सकते, तो ये भी क्या हो गया, rational number. तो ये सारी बात समझ में आ रही है कि rational number के अंदर नेचुरल नंबर भी आ रहा है, rational number के अंदर होल नंबर भी आ रहा है, rational number के अंदर इंटीजर्स भी आ रहा है, ठीक है। बट कुछ rational number से लाइक मैंने बोल दिया माइनस टू बाई थ्री, ये rational तो ज़रूर है बट ये नेचुरल नंबर नहीं है, ये इंटीजर नहीं है, ये होल नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि नेचुरल नंबर क्या होता है, one two three four five six. Integers क्या हो सकते हैं, पॉजिटिव या निगेटिव, है ना। ये नहीं हो सकता है इंटीजर, क्यों नहीं? क्योंकि जब इसको सॉल्व करोगे तो पॉइंट में आएगा, किसमें आ जाएगा, decimals में आ जाएगा। तो कोई decimals नंबर को हम इंटीजर नहीं बोल सकते, नेचुरल नंबर नहीं बोल सकते, होल नंबर नहीं बोल सकते। मतलब बात एक बहुत सिंपल सा है और क्लियर है यहाँ पर कि कुछ कि नेचुरल नंबर को, सारे नेचुरल नंबर को हम rational number तो बोल सकते हैं, सारे होल नंबर को rational number तो बोल सकते हैं, सारे इंटीजर्स को rational number तो बोल सकते हैं, बट बट बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको लिख लेना अभी कि जितने भी rational number होंगे, जितने भी rational number है, all rational number, all rational number can not be, can not be, क्या नहीं हो सकता है, लिख लो इस बात को। सारे rational number क्या नहीं हो सकते, नेचुरल नहीं हो सकते हैं, होल नंबर नहीं हो सकते हैं, इंटीजर्स नहीं हो सकते हैं। इस बात को लिख लो। एग्जाम्पल लेना तो बहुत एग्जाम्पल है, क्या क्या एग्जाम्पल है आपसे ले लिया टू बाई थ्री सिंपली। तो ये rational तो जरूर है बट एक इंटीजर नहीं है ये, ये क्या नहीं है, एक नेचुरल नंबर नहीं है, क्या नहीं है ये, होल नंबर नहीं है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। बट आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए कि क्या all natural number can be a rational number, हाँ तो सारे नेचुरल नंबर rational number होंगे। All whole numbers can be a rational number, हाँ सही बात है। All integers can be a rational number, हाँ सही बात है। बट सारे rational number ना तो नेचुरल होंगे, ना तो होल नंबर होंगे, ना तो इंटीजर्स होंगे। तो मेरी कोशिश थी कि इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझो, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बहुत एग्जाम में देखने को आपको मिलने वाला है। तो अभी हम अपने एनसीईआरटी बुक से भी कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। तो एक बात पे और बता दूँ, उसके बाद इरेज करूँगा इस चीज़ को। देखो तो मैंने क्या बोला कि rational irrational को जब हम पढ़ेंगे ना, तो हमें ये समझ में आ गया कि rational number अपने आप में किसको किसको इंक्लूड कर रहा है, मतलब कि इसके अंदर आ रहा है कुछ नंबर। वो क्या क्या थे, नेचुरल नंबर, होल नंबर, है ना, इंटीजर्स। ठीक है, तो इसको पढ़ने का तरीका, इसको समझने का तरीका एक, एक और, और क्या है, और क्या है, है ना, एक और तरीका क्या है। तो देखिए इसको और भी सिंप्लीफाई करो तो मैंने बोला कि नंबर्स को इस तरह से भी हम समझ सकते हैं। एक होते हैं नंबर decimals वाले, एक होते हैं नंबर्स विदाउट decimals वाले। अगर विदाउट decimals वाले नंबर की हम बात करें, और मैंने फिर से नंबर लाइन ड्रॉ कर दिया और यहाँ जीरो लिख दिया, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, यहाँ माइनस वन, माइनस टू, तो एक क्लासिफिकेशन क्या हो गया विदाउट decimals का, जो कि ये सब नंबर है। और इसमें हमने क्या क्या पढ़ा है, इस पर हमने पढ़ा है नेचुरल नंबर के बारे में, होल नंबर के बारे में, इंटीजर्स के बारे में पढ़ा था ना अभी। तो विदाउट decimals वाले नंबर में क्या क्या आ गए, natural number, whole number, integers. तो अगर मैं इस चीज़ को अभी यहाँ से इरेज कर दूँ कि मैंने rational irrational नहीं लिखा, इस तरीके से लिख दिया कि real number में मैंने बोला एक चीज़ आप समझ लो decimals के कुछ नंबर होते हैं और एक समझ लो बिना decimals वाले कुछ नंबर होते हैं, ठीक है। तो विदाउट decimals वाले नंबर में ये सब आ गया हमारा। decimals वाले में क्या क्या हो सकता है, ध्यान से समझना। तो decimals की बात करो, अगर किसी बच्चे को नहीं पता अभी, सपोज हो सकता है कोई बच्चे थोड़े से वीक है तो हो सकता है, तो उसमें कोई कोई बुराई नहीं है, क्योंकि अभी भी हम सीख रहे हैं और जब तक हमारी कोशिश सीखने की होती है तो उसमें कोई बुराई नहीं है। हाँ, जिस दिन हम सीखना बंद कर दें तो अब बोल सकते हैं कि भाई आप सीख क्यों नहीं रहे बाबू बच्चे, ये गलत बात है। तो अभी भी नहीं पता decimals तो सीख लो। डेसिमल नंबर वो होता है, लाइक मैंने बोल दिया सिंपली कि मैंने बोला जीरो पॉइंट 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 लिया और कोई नंबर लिखा लाइक जीरो पॉइंट टू नाइन, तो up to two places of decimal बोल सकते हैं इसको, क्योंकि डेसिमल के बाद दो डिजिट है। तो decimal number simply like zero point two nine, zero point three five two, zero point nine two five, zero point सिर्फ टू ओनली है ना, zero point two five nine eight two. तो these are the decimals number. तो इसमें कितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल है, तो टू। कितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल है, थ्री। कितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल है, थ्री। किस, कितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल है, वन। कितने प्लेसेस ऑफ डेसिमल है, वन टू थ्री फोर फाइव। तो डेसिमल के बाद जितने डिजिट्स है उसको बोलते हैं प्लेसेस ऑफ डेसिमल, ठीक बात है। तो मैं कुछ decimals नंबर लेता हूँ अपने मन से। मैंने लिया सपोज एक जीरो पॉइंट टू नाइन, एक नंबर ले लिया मैंने decimals के फॉर्म में। नंबर बोलना गलत होगा, डेसिमल नंबर बोलते हैं। सपोज मैंने ले लिया कि मैंने बोल दिया थ्री, फिर थ्री लिख रहा हूँ मैं, फिर थ्री लिख रहा हूँ, और मैंने लिया डॉट डॉट डॉट। और एक नंबर मैंने लिया, मैंने बोला zero point one two four seven two eight five, है ना, और मैंने लिया डॉट डॉट डॉट। ठीक, क्या मतलब है ध्यान से समझना, हर एक चीज़ के यहाँ पे रिलेवेंस है, मैंने ऐसा ही नहीं लिख दिया, कुछ मतलब है। एक बात ध्यान से देखो, अगर ये एक नंबर जीरो पॉइंट टू नाइन है, सिंपली लिखा मैंने जीरो पॉइंट टू नाइन या मैं लिखता हूँ जीरो पॉइंट टू फाइव, इसका मतलब क्या है कि आपने किसी नंबर को किसी नंबर से डिवाइड दिया होगा और आपके पास सिंपली क्या निकल के आ गया जीरो पॉइंट टू फाइव या जीरो पॉइंट टू नाइन, मतलब इसका डेसिमल प्लेस यहाँ पे एंड हो गया, इसके बाद फर्दर कोई नंबर नहीं आ रहा है। तो जिसका एंड हो जाए उसको हम नाम क्या है, टर्मिनेट कर जाना, टर्मिनेटिंग, ख़त्म हो जाना, एंड हो जाना। तो इसका नाम मैंने क्या रखा, टर्मिनेटिंग डेसिमल। क्या नाम रखता, क्या नाम रख लिया, टर्मिनेटिंग डेसिमल, कि डेसिमल यहाँ पे नाइन के बाद खत्म हो गया, इसके बाद कोई नहीं है। इस चीज़ को देखो आप ध्यान से, तो zero point three three three, कभी ऐसा होगा कि zero point six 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 six, zero point four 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 repeat होगा। तो देखो ऐसे में क्या होता है, और ये डॉट का मतलब क्या है कि थ्री रिपीट करते जाएगा, तो इसलिए मैंने थ्री को नहीं लिखा। तो कुछ decimals ऐसे भी हो सकते हैं, मतलब किसी नंबर को किसी नंबर से डिवाइड दिया तो कभी ऐसा भी आएगा कि number after point after decimal खुद को रिपीट करेगा। तो मैं बोल सकता हूँ क्या इसको कि नॉन टर्मिनेटिंग, खत्म नहीं हो रहा है। टर्मिनेटिंग मतलब खत्म हो जाना, नॉन टर्मिनेटिंग मतलब खत्म नहीं होना, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग है। बट क्या है, रिपीटिंग। रिपीटिंग मतलब रिपीट कर रहा है। इसका अनदर वर्ड हम लिख देते हैं आपके लिए यहाँ पे, रेकरिंग। क्या बोला, रेकरिंग। तो ये डेसिमल एक ऐसा है जो कि नॉन टर्मिनेटिंग, खत्म तो नहीं होगा लेकिन अपने आप को बार बार क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है। ठीक, एक और डेसिमल देखो ये, इसमें आप ध्यान से देखें तो पॉइंट के बाद, इस डेसिमल के बाद ये डेसिमल संख्या है वो जो रिपीट हो रहे हैं वो कुछ से कुछ रिपीट हो रहा है। अपने आप को कोई ऐसा नंबर नहीं है कि पार्टिकुलर कोई नंबर रिपीट हो रहा है, like one two four seven two eight four कुछ भी नंबर चलते जा रहा है। ऐसा नहीं है कि कुछ ब्लॉक, मतलब कहने का ऐसा नहीं है कि सपोज मैंने लिखा वन टू थ्री, फिर वन टू थ्री, फिर वन टू थ्री, तो देखो यहाँ पे one two three one two three one two three repeat हो रहा है। या बोल सकते हैं zero point four five four five four five, तो four five four five four five repeat हो रहा है। या सिंपली थ्री थ्री थ्री, तो थ्री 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 रिपीट हो रहा है। तो रिपीटिंग में ऐसे एग्जाम्पल्स आ सकते हैं और ये एग्जाम्पल सही भी है क्योंकि रिपीटिंग को ये बता रहा है ये एग्जाम्पल्स। बट इसमें देखो तो कोई नंबर, कोई पैटर्न रिपीट नहीं हो रहा है और ना ही ये नंबर खत्म हो रहा है, तो इसे हम बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। ना तो टर्मिनेट हो रहा ना तो खत्म हो रहा है। तो two kind of decimal expansion जो हम देख रहे हैं यहाँ पे, ये दोनों को, एक है टर्मिनेटिंग, दूसरा क्या है नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग। तो डेसिमल के टर्म्स में मैंने बोला था आपको पिछले डे वन में कि समझेंगे rational number को, तो जिस नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन ऐसा हो कि टर्मिनेटिंग डेसिमल हो या दूसरा नंबर नॉन टर्मिनेटिंग होगा बट नंबर डेसिमल के बाद जो नंबर है वो क्या कर रहा है, अपने आप को रिपीट कर रहा है, तो ऐसे डेसिमल एक्सपेंशन को हम बोलते हैं rational number. क्या बोलते हैं बाबू, rational number. एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि ये आपके स्क्रीन में कवर हो रहा है पूरा। हाँ हो रहा है, चलो ठीक है। तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला था कि decimals के बेसिस पे समझेंगे rational number को, तो एकदम ध्यान से समझ लो और नोट डाउन कर लेना हर एक बात को, है ना, कि जिस डेसिमल नंबर का, जिस डेसिमल का एंडिंग टर्मिनेटिंग हो, दूसरा नॉन टर्मिनेटिंग हो बट रिपीट कर रहा हो अपने आप को, इन दोनों को मिला क्या बोलते हैं हम लोग, rational number बोलते हैं। समझेंगे इसको और डिटेल में, एग्जाम्पल्स करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे। और एक ऐसा डेसिमल जो कि ना तो खत्म हो रहा है ना तो अपने आप को रिपीट कर रहा है, that is your irrational number. तो ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलेंगे, irrational number. ठीक है, इतने बात को लिखो पहले। तो अब देखो, जो मैं एक बात लिख रहा था यहाँ पे, फिर से उसको लिखता हूँ। अगर मैंने लिखा था rational number, irrational, तो मैंने तो irrational और rational यही समझा दिया आपको। तो real number के अंदर rational और irrational को तो मैंने एक साइड इधर ही समझा दिया आपको पूरा, नहीं तो मतलब real number के अंदर rational irrational तो आ ही रहा है, बट मैंने बोला real number के अंदर एक ये भी चीज़ आता है विदाउट decimals वाला भी, जो कि नेचुरल नंबर है, होल नंबर है, इंटीजर्स भी है। इसका मतलब ये हो गया कि real number के अंदर rational number भी है, irrational number भी है, नेचुरल नंबर भी है, और क्या है, होल नंबर भी है, इंटीजर्स भी है। तो जितना नंबर भी आप सोच सकते हो, जितने नंबर्स भी, जो भी नंबर, फ्रैक्शन हो, निगेटिव में फ्रैक्शन हो, जो भी हो, जो भी सोच सकते हो, वो सारे नंबर क्या होते हैं आपके, real number होते हैं, है ना। तो हर तरीके से मैंने कोशिश की आपको समझाने की, और बहुत इंपॉर्टेंट है चैप्टर, टाइम में तो इंपॉर्टेंट है ही, टाइम में बहुत काम आने वाला है, इसलिए जरा सा भी हल्के में मत लेना इस चैप्टर को बच्चे, बहुत ध्यान से समझना। कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, मैं आपको फर्दर और डिस्कस करूंगा ही, है ना। तो चलो इसको नोट डाउन कर लो, मैं फर्दर चल रहा हूँ अभी आगे और कुछ कंसेप्ट्स को लेकर, तो इसे आप वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लेना। मुझे यहाँ स्पेस चाहिए तो मैं इसको इरेज कर रहा हूँ अभी। तो कुछ क्वेश्चन समझेंगे अभी, डिस्कस करते हैं हमारे एनसीईआरटी बुक में, देखते हैं क्या क्वेश्चंस अवेलेबल है। तो आपके number system के पहले एक्सरसाइज के पहले जो एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल नंबर वन, क्या बोल रहा है, एग्जाम्पल नंबर वन लिखा हुआ क्या है, are the following statements true और false, give reasons for your answers. बोल रहा है भाई कि कुछ स्टेटमेंट दिए, बताओ वो ट्रू है फॉल्स है। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, every whole number, every whole number is a natural number.
ये स्टेटमेंट दे रखा है, बोल रहा है बताओ ट्रू या फॉल्स है। तो बताओ क्या है ट्रू या फॉल्स है। बोला हर होल नंबर एक नेचुरल नंबर है। जब भी कंफ्यूजन हो आप एक नंबर लाइन बना लो और चेक कर लो। नंबर लाइन नहीं, नहीं भी बनाना है तो लिख लो, होल नंबर को लिख लो। आपने लिखा zero one two three four five six, आपको पता है जीरो से स्टार्ट हो रहा है तो होल नंबर है, ठीक है, बट ये कुछ नंबर तो नेचुरल नंबर भी है, तो सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होंगे। चेक करो, जीरो एक ऐसा नंबर है जो कि होल नंबर तो है बट नेचुरल नंबर नहीं है, but one two three four five six ये नेचुरल नंबर भी है, होल नंबर भी है, नेचुरल नंबर भी है, होल नंबर भी है, नेचुरल भी नंबर भी है, होल नंबर है, natural number whole number, natural number whole number, natural number भी होल नंबर भी है। तो मतलब इन नंबर को देखा तो पता चल गया कि ये दोनों है, नेचुरल भी है और होल नंबर भी है, बट जीरो सिर्फ होल नंबर है बट नेचुरल नंबर नहीं है। तो जो स्टेटमेंट कह रहा है क्या सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होंगे, तो सारे होल नंबर नेचुरल नंबर नहीं हो पा रहे, क्योंकि जीरो एक ऐसा नंबर है जो कि होल नंबर है बट वो नेचुरल नंबर नहीं है। तो स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स। फिर से बता रहा हूँ क्यों फॉल्स हो गया, क्योंकि बहुत सारे नंबर जो यहाँ दिख रहे हैं वो होल नंबर भी है बट नेचुरल नंबर भी है, बट जीरो सिर्फ होल नंबर है बट वो नेचुरल नंबर नहीं है, है ना। इसलिए स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स हो गया। आई होप मेरी बात को आप समझे होंगे। सेकेंड क्वेश्चन क्या है हमारे पास, every integer is a rational number. Every integer, आप भी अपने बुक निकाल लो और ट्राई करो, जैसे मैंने क्वेश्चन लिखा आप ट्राई करेंगे, मेरे आंसर का वेट नहीं करेंगे, है ना। इससे आपकी maths को बनाने की क्षमता, आपकी सोचने की क्षमता बढ़ेगी। तो क्वेश्चन क्या है कि every integer is rational number. तो भाई मुझे नहीं पता, सपोज मुझे कुछ नहीं पता, मुझे चेक करना होगा। तो मैंने चेक किया, क्या चेक किया कि इंटीजर्स को लिख के देखते हैं। तो इंटीजर्स तो जीरो भी है, इंटीजर्स तो माइनस वन भी होता है, माइनस टू भी होता है, है ना, माइनस थ्री भी होता है, वन भी इधर पॉजिटिव में, थ्री फोर, तो ये भी इंटीजर, ये भी इंटीजर, इंटीजर, ये भी इंटीजर, बट ये पॉजिटिव, ये निगेटिव और ये सिर्फ इंटीजर। तो क्या सारे इंटीजर को rational number के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं? देखो चेक करके, क्या माइनस थ्री को माइनस थ्री बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। माइनस टू को माइनस टू बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। माइनस वन को माइनस वन बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। जीरो को जीरो बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। टू को टू बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। थ्री को थ्री बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। फोर को फोर बाई वन लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। तो ऑलमोस्ट क्या, मैं तो कितने भी इंटीजर्स लिख दूँ, हर एक इंटीजर को हम rational number के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू हो गया। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही शानदार, बहुत ईजी। ईजी तब हो जाएगा जब चीज़ों को आप मेरी बात को जितना बात बताया उसको समझ लो अच्छे से, तो ये क्वेश्चन बहुत आसान है आपके लिए। चलो और चलते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन आप करो जो आपके एग्जाम्पल वन में दे रखा है एनसीईआरटी में।
क्या है थर्ड नंबर, चेक करते हैं। थर्ड नंबर लिखा है every rational number is an integer. Every rational number is an integer. Check करो फिर से, क्या सारे rational number इंटीजर हो सकते हैं? तो कुछ rational number लो, चेक करो उसे। जैसे मैंने rational number लिया टू बाई वन, तो टू बाई वन को सिर्फ टू लिख सकते हैं, तो इंटीजर है, ठीक बात है। मैंने लिया suppose minus three by one, minus three by one को माइनस थ्री लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये rational number भी हुआ बट इंटीजर भी है, rational number भी है बट इंटीजर भी है। बट मैंने ले लिया suppose minus two by minus five, अगर माइनस माइनस काट भी दें तो भी आपके पास क्या बचेगा, टू बाई फाइव। एक बात हुई। मैंने ले लिया सपोज टू बाई थ्री, या मैंने बोल दिया फाइव बाई टू, कुछ भी बोल दिया मैंने, ऐसा फ्रैक्शन ले लिया जहाँ पर डिनोमिनेटर वन नहीं है। तो देखो ये भी rational number है, ये भी rational number, ये भी rational number, नंबर है, बट ये इंटीजर नहीं है, ये इंटीजर नहीं है, ये इंटीजर नहीं है, क्योंकि इंटीजर प्लस या माइनस हो सकता है, वो decimals में नहीं आएगा। इसको आप सॉल्व करोगे तो डेसिमल के फॉर्म में आएगा, डेसिमल में आएगा, डेसिमल में आएगा, तो इंटीजर decimals में नहीं आ सकता, बट rational number तो कुछ भी हो सकता है ना, ये सब भी हो सकते हैं, ये सब भी हो सकते हैं। तो कुछ rational number को हम इंटीजर बोल सकते हैं, बट कुछ rational number को इंटीजर नहीं बोल सकते। इसका मतलब ये हो गया सारे rational number इंटीजर नहीं होंगे, कुछ ही rational number इंटीजर होंगे। इसका मतलब every rational number is an integer बात गलत है। क्यों गलत हो गया? क्योंकि कुछ ही rational number को इंटीजर बोल पा रहे हैं, जबकि कुछ rational number को हम इंटीजर नहीं बोल पा रहे हैं। यहाँ पे ऐसा मत सोचना कि मैंने माइनस नहीं लिया है तो माइनस वाला गलत होगा। भाई बाबू बच्चे, आप ऐसा भी लिख सकते हो, माइनस सिक्स बाई सेवन भी लिख सकते हैं। ये सारे rational number हैं बट ये इंटीजर नहीं है। तो आई होप मेरी बात समझ में आपको आ रही है अच्छे से। कोई भी आपको प्रॉब्लम है इधर तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे। तो और कुछ क्वेश्चन ट्राई किया जाए। चलो तो कुछ rational number को निकालना सीखते हैं कि अगर किसी दो नंबर के बीच हमें rational number फाइंड करना हो तो हम कैसे फाइंड कर सकते हैं। इस बात को समझने से हमें बहुत बात और क्लियर होगा। तो आपको सपोज जैसे क्वेश्चन में लिख रखा है एग्जाम्पल नंबर टू में, find five rational numbers between one and two. क्या लिखा हुआ है एग्जाम्पल नंबर टू में? एग्जाम्पल एनसीईआरटी का और एक्सरसाइज इक्वल इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम एग्जाम्पल्स भी करेंगे और एक्सरसाइज तो करेंगे ही करेंगे। तो आपको बोला गया है कि find five rational number, find five rational numbers between किन किन नंबर के बीच बोला गया है? वन एंड टू के बीच, बिटवीन वन एंड टू। तो देखो अगर फाइव rational number बोला जाए, चाहे कितना भी rational number बोला जाए, तो आप कैसे फाइंड करेंगे? बहुत सारे मेथड है। सबसे पहला तरीका ध्यान से समझना, आपको कितने rational number फाइंड करने हैं? पाँच, फाइव। तो आप मान लीजिए कि लेट एन इक्वल्स टू क्या है, फाइव है, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, आप अपने मन से लिखेंगे एन के साथ वन प्लस करेंगे, तो एन कितना फाइव, फाइव प्लस कितना करना है वन, तो वन, तो कितना आ गया ये सिक्स, ये आया सिक्स। अब हमें करना क्या है, यहाँ जो वन और टू है, यहाँ वन और टू, हमें करना क्या है कि ये सिक्स आया है, इसके डिनोमिनेटर में मुझे सिक्स बनाना है और इसके डिनोमिनेटर में मुझे सिक्स बनाना है। तो देखो वन क्या बन गया वन बाय सिक्स, टू क्या बन गया टू बाय सिक्स। अब एक बात बताओ, वन की वैल्यू ही चेंज हो जाएगी अगर मैंने इसको वन बाय सिक्स लिख दिया तो। मैंने ये बताया कि हमें लिखना सिक्स है, अगर हम नीचे सिक्स लिख रहे हैं तो हमें कुछ ऐसा करना होगा कि ऊपर भी कुछ ऐसा नंबर लिखना होगा ताकि जिसको दोनों को सॉल्व करके, मतलब कहने का ये है कि मैंने बोला वन को मैं और क्या लिख सकता हूँ, मैंने बोला टेन बाई टेन, क्योंकि कटेगा तो वन ही आएगा, ठीक बात है। मैंने बोला टू को क्या लिख सकते हो, आप बोलेंगे ट्वेल्व बाई सिक्स, बात ठीक है, तो लिख सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई दिक्कत नहीं सर। तो मैंने बोला कि भाई इसको आप इंटू सिक्स कर दो, तो ये क्या बन गया, सिक्स बाई सिक्स बन गया। यहाँ पे सिक्स दिया अपने मन से, तो यहाँ पे क्या देना होगा सिक्स, तो अल्टीमेटली ये क्या बन गया ट्वेल्व बाई सिक्स बन गया। तो अभी क्या अपने पास है सिक्स बाई सिक्स और ट्वेल्व बाई सिक्स। क्यों किया फिर से बता रहा हूँ, क्योंकि वन और टू के बीच फाइंड करना हमें rational number, तो अल्टीमेटली नंबर फाइंड करेंगे ठीक है, बट ये वन का वैल्यू तो चेंज नहीं होना चाहिए ना। तो मैंने बोला जितने rational number फाइंड करने उसको एन मान लो, तो एन कितना हो गया फाइव, और एन के साथ वन को ऐड कर दो तो टोटल कितना आ गया सिक्स। मैंने बोला दोनों के डिनोमिनेटर में सिक्स लिखो, तो ये बन गया था वन बाय सिक्स। अगर नीचे सिक्स ऊपर अपने मन से लिखा है कहीं ना कहीं आपने, तो ऊपर भी क्या कर दो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, इसकी वजह से सिक्स बाय सिक्स आ गया, जिससे वैल्यू चेंज नहीं होगा। वैल्यू चेंज नहीं होगा मतलब सिक्स बाय सिक्स करेंगे तो वन ही आएगा। सिमिलरली मैंने यहाँ सिक्स लिखा तो ऊपर भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, तो क्या आएगा ट्वेल्व बाय सिक्स। अगर इसको कट करेंगे सिक्स टू ट्वेल्व, तो ये कट हो जाएगा, मतलब अभी भी वैल्यू चेंज नहीं हुआ है। इन दोनों के बीच पांच rational number लिखने हैं, तो इसके बाद आप क्या लिख सकते हैं seven by six, eight by six, nine by six, ten by six, eleven by six, एक दो तीन चार पाँच। तो ये नंबर्स हो गए rational number जो वन और टू के बीच आपका आ रहा है, ठीक है। तो आप चेक भी कर लेना कि नंबर है या नहीं। और ये भी तरीका है, और भी तरीका हम समझेंगे, मेथड्स हमें बहुत सीखना है। तो एक बात भी बताता हूँ और ध्यान से सुनना इसी के साथ। देखो मैंने बोला, अगर मैंने यहाँ लिखा था अभी जो सिक्स बाई सिक्स और ट्वेल्व बाई सिक्स, इनके बीच में जो कुछ मैंने rational नंबर्स लिखे हैं, लाइक क्या क्या लिखा, seven by six, eight by six, nine by six, ten by six ना, और इलेवन बाई सिक्स। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, क्या इन दोनों के बीच ये इतना ही rational number पॉसिबल है या और rational number पॉसिबल हो सकते हैं? तो मेरा जवाब ये है, और इसको हम सीखेंगे आगे किस तरह, कि इन दोनों के बीच और भी rational number हो सकते हैं। तो एक बात है यहाँ पे, बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट बोलने जा रहा हूँ कि किसी दो rational number के बीच, between, between any two rational number, any two rational number, there are infinitely, infinite rational number. किसी दो rational number के बीच इनफाइनाइट rational number एग्जिस्ट करते हैं। इसको हम आगे समझेंगे कैसे, बट इस स्टेटमेंट को ध्यान में रखना। और मैं बता रहा हूँ, इन दोनों के बीच और भी rational number फाइंड करने को बोल दे तो और हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। इसको सीखेंगे जब decimals को और हम समझेंगे आगे विद आवर क्वेश्चंस, ठीक है। तो और क्या है, और क्वेश्चंस करें हम। तो चलो एक्सरसाइज 1.1 आपके लिए होमवर्क मेरा, मैं मान रहा हूँ और मैं जान भी रहा हूँ और मैं जान करके इंटेंशनली बहुत स्लो चलूँगा, क्योंकि मोटिव यहाँ पे कोई स्टंट करना तो है नहीं। लाइक बच्चे को जनरली क्या है कि अदर यूट्यूब चैनल्स या जो भी एक्स वाई जेड, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, कि बहुत स्पीड में बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है ना, स्टाइल एकदम कुछ ऐसा जो बच्चे जब अट्रैक्ट, अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ कोई अट्रैक्शन वाली बात नहीं है, यहाँ कोई अट्रैक्शन करने के लिए यहाँ पे ये पढ़ाया नहीं जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ आपको maths सिखाने के लिए ये चैनल को आपके सामने दिखाया गया है, बताया गया है कि आप आइए यहाँ पे maths सीखिए और समझिए। तो चलो थोड़ा सा लंबा हुआ है बट थोड़ा थोड़ा ही समझेंगे, टाइम लगेगा कोई बात नहीं, बट हम सीख लेंगे क्योंकि फंडामेंटल सही है। नाइन्थ में काम है, टेंथ में काम आना ही है, आगे आप पीसीएम ले रहे हैं, है ना, मैथमेटिक्स से आगे अपनी पढ़ाई आफ्टर टेंथ कैरी ऑन करना चाह रहे हैं, तो ये सारी चीज़ अगेन वहाँ बहुत कम आने वाले हैं। इसलिए ये मत देखो कि चालीस मिनट हो गया, तीस मिनट हो गया और छोटा चीज़ समझा है। समझो इस बात को कि हमने कुछ सीख लिया, हमने अगर 40 मिनट डिवोट किया तो हमने एक छोटी सी बात समझ ली, वो बात इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि हमारा 40 मिनट चला गया, हमने छोटा इस बात, छोटी सी बात समझी, ये इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं है। तो आई होप इस बात को आप समझ पा रहे हैं मेरी। तो मेरे, मेरा ये कहना, हालांकि मैं क्वेश्चंस तो कराऊंगा ही एक्सरसाइज का, आपको एक्सरसाइज 1.1 का आपके लिए मैंने होमवर्क रखा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में ऐसे ही हम चलेंगे, धीरे धीरे समझेंगे चीज़ों को, कोई हमें फास्ट नहीं है, है ना, ऐसा नहीं कि फास्ट सीख लिया और कुछ समझ में ही नहीं आया, ठीक। तो क्यों है ऐसा भाई? क्योंकि मैं, मैंने पहले ही बोला कि मैं कमज़ोर बच्चों पे फोकस कर रहा हूँ कि बच्चे जो कमज़ोर हैं इंडिया में हमारे और इन एनी कंट्री, वो ची-, चीज़ों को बहुत अच्छे से समझे। तो चलिए इसी के साथ इस क्लास को आज एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और अच्छे क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट के साथ। Till then bye bye, take care.